मौसम शुरू हो चुका है और लगातार ठंड से बचने के लिए स्वास्थ्य विभाग गर्म स्वास्थ्य रहने के लिए चाय और कॉफ़ी और सूप का इस्तेमाल करते हैं और बताते हैं कि सर्दियों में हमें ये चीज़ आहार करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से फलों का जो इस्तेमाल हमें करना चाहिए इसके लेकर बातचीत करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर सोनिका हैं कि हमें कौन से फलों का इस्तेमाल करने सर्दियों में कौन से फल हमें खाने चाहिए। मैडम, एक स्वागत है हमारे Local18 चैनल में।
Thank you.
मैम,
सर्दियों में हमें अनार, अमरूद जो बेसिकली मौसम उस मौसम के फल हैं, हमें वही लेने चाहिए जैसे अनार, अमरूद, संतरा, नाशपाती क्योंकि ये सारे फल हम इम्यूनिटी बूस्टर्स होते हैं, हमारी इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। प्लस इनमें विटामिन बी, सी बहुत अच्छी मात्रा में होता है। दूसरा फाइबर, फाइबर इन fruits में इतना है कि हमारे पेट में ये वाटर रिटेंशन को बढ़ाते हैं जिससे हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होती, ठीक है। सर्दियों में ये फल इसलिए भी ज़्यादा ज़रूरी हैं क्योंकि इन फलों से आ, हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन जो है वो बढ़ता है और सही मेटाबॉलिज्म के लिए जो ये विटामिन्स और मिनरल्स हैं ये बहुत मात्रा में हमारे लिए ज़रूरी होते हैं।
हमें एक अमरूद फल बताया जाता है कि अमरूद में जिस तरीके से खाने से शरीर में जो खांसी है हमारी वो ठीक हो जाती है।
अमरूद में विटामिन सी बहुत अच्छी मात्रा में होता है इसीलिए, और विटामिन सी होने के कारण वो इम्यूनिटी बूस्ट करता है हमारी, इसीलिए हमें खांसी से वो बचाता है। एग्जैक्टली खांसी में हमें वो नहीं खाना चाहिए, लेकिन अगर हम अमरूद का सेवन करते रहते हैं तो खांसी से हम बचते हैं।
बिल्कुल, जिस तरीके डॉक्टर सोनिका ने बताया कि जो फल हमें सर्दियों में खाने चाहिए वो नाशपाती, सेब, अनार और अमरूद और संतरा, ये हमें सर्दियों में इनका सेवन करना चाहिए जिससे कि हमारे शरीर को पौष्टिक जो आहार वो मिल सके। जितेंद्र बेनीवाल, Local18, फरीदाबाद।